हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर बनाने जा रहे हैं chicken pota masala fry, जो कि खाने में बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही डिलीशियस है और बनाना बहुत ही आसान है। तो आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को पूरा देखें बिल्कुल आखिर तक। तो चलिए फटाफट से हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने चिकन पोटा ले लिया है। यहाँ पर हमने लगभग 500 ग्राम हमने यहाँ पर चिकन पोटा ले लिया है। और आप चाहें तो पूरे होल ही से इस तरीके से बना सकते हैं, लेकिन हम इसके टुकड़े कर लेंगे। तो एक पोटा के हम चार टुकड़े कर लेते हैं, तो ये अच्छी तरीके से पक जाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसके चार टुकड़े कर लिए हैं। तो सारे पोटा के हम इस तरीके से टुकड़े कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने कढ़ाई गरम करने के रखा हुआ है और कढ़ाई में हम तेल गरम करेंगे। तो मैंने यहाँ पर सरसों का तेल लिया, आप चाहें तो नॉर्मल तेल भी ले सकते हैं, जो आपके घरों में रोज़ यूज़ होता है वो तेल आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर एक प्याज को हमने अच्छी तरीके से स्लाइस में कट कर लिया है और इसको हमने तेल में डाल दिया है और चलाते हुए हम इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। इसको थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं। और ये देखिए प्याज जो है हमारी अच्छी तरीके से फ्राई हो चुकी है, गोल्डन हो चुकी है। तो इसमें हम पोटा को डाल देंगे जो हमने जिसके टुकड़े कर लिए थे। और प्याज के साथ ही इसको चलाते हुए जब भून कर हम पकाएंगे तो इसका टेस्ट जो है बहुत ही अच्छा आएगा और बहुत ही मज़ेदार बनेगा। तो प्याज के साथ ही लगातार चलाते हुए इसको भून लेंगे जब तक इसका कलर थोड़ा सा चेंज नहीं हो जाता। तो ये देखिए पोटा को हमने अच्छी तरीके से फ्राई कर लिया, इसका कलर जो है वो चेंज हो चुका है। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। तो इसमें हम डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे हरी मिर्च का पेस्ट। और दोनों को हम डालकर इसको चलाते हुए अच्छी तरीके से भून लेंगे प्याज के साथ ही। और अब हम इसमें पाउडर मसाले डाल देते हैं, जैसे कि एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर। और इन सारी चीज़ों को चलाते हुए अच्छी तरीके से हम भून लेंगे मसालों को। बिल्कुल ड्राई भूनेंगे, बिल्कुल पानी अभी बिल्कुल भी नहीं डालना है। और लगातार चलाते हुए इसको हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए तेल बिल्कुल अलग होने लगा, इसको हमने भून लिया। तो एक टमाटर हम इसमें डाल देंगे स्लाइस में कटा हुआ। और इसमें हम डाल देते हैं नमक, अपने टेस्ट के हिसाब से नमक कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। और अब थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि मसाले जो हैं वो जले नहीं। तो इसको हम अच्छी तरीके से चला लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसको अच्छे से चलाते हुए भून लिया है। और अब हम इसको ढककर पकाएंगे।
थोड़ा सा पानी और डाल देते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से पक जाए। एक कप पानी हमने इसमें डाल दिया है और इसको ढककर हम लगभग पाँच से छः मिनट के लिए इसको पका लेते हैं। तो पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और पानी जो है वो ड्राई हो चुका है और ये अच्छी तरीके से पक चुका है। तो इसको अब लगातार ही इस तरीके से चलाते रहेंगे ताकि मसाले जो हैं थोड़े से और भुन जाएं। तो और अब हम इसमें डाल देते हैं बारीक कटी हुई धनिया की पत्ती और इसको भी अच्छी तरीके से हम मिक्स कर देते हैं। तो हमारा चिकन पोटा जो है वो अच्छी तरीके से पक चुका है और इसको हमने चलाते हुए अच्छी तरीके से भून कर बना लिया था। तेल बिल्कुल ऊपर से आने लगा है। तो अब हम गैस को बंद कर देते हैं और इसको हम सर्व करेंगे। तो ये देखिए हमारा chicken pota masala fry बनकर तैयार है, बहुत ही मसालेदार चटपटा। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये chicken pota masala की रेसिपी आपको कैसी लगी, ये वीडियो आपको कैसी लगी।